Hello my dear students, इस वीडियो में हम लोग आर्टिकल राइटिंग करेंगे, आर्टिकल राइटिंग 9th, 10th, 11th, 12th सभी का अक्छाओं में पूछा जाता है Clean India Campaign और सख्छ भारत अभियान बाई डाट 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 हर तो यहां आप अपना नाम लिख दीजिएगा Prime Minister Narendra Modi started the सवक्छ भारत अभियान प्रधानमंत्री Narendra Modi ने सवक्छ भारत अभियान की शुरुवात की It was started as a nationwide cleaning इसकी शुरुवात देश ब्यापी सफाई के रूप में की गई Nationwide means देश ब्यापी It was started in the view of a clean India इसकी शुरुवात सवक्छ भारत की दिश्टी से की गई थी It was a dream of Gandhiji यह Gandhiji का सपना था Gandhiji had made a lot of effort for this Gandhiji ने इसके लिए बहुत प्रयास किया था But people did not take any interest लेकिन लोगो ने कोई दिल्चस्पी नहीं ली So the dream of Gandhiji could not be fulfilled इसलिए Gandhiji का सपना पूरा नहीं हो सका So the government of India started on 2nd October 2014 The day of Gandhiji जेन्ती इसलिए भारत सरकार ने Gandhiji जेन्ती के दिन 2 October 2014 को शुरू किया To make it successful इसी सफल बनाने के लिए Many leaders, actors, actresses and general public were invited इसे सफल बनाने के लिए कई नेताओं, अभिनेताओं, अभिनेत्रियों और आम जनता को अमंत्रित किया गया इन्वाइट किया गया Prime Minister also invited 1.25 crore Indian people to join this campaign प्रधान मंत्री ने इस अभियान में सामिल होने के लिए सवाशव करोड भारतिय लोगों को भी अमंत्रित किया योग गुरु बाबा रामदेव also joined the campaign तभियान में योग गुरु बाबा रामदेव भी शामिल हुए The government provided subsidy for the construction of toilets शरकार ने सहुचालेओं के निर्माड के लिए अनुदान दिया subsidy the toilets were constructed in schools, college and villages तो इस्कूलों, college और गाउं में सहुचालेओं का निर्माड किया गया इसको अपने note book में note कर ले, thanks for watching me